ये है दक्षिन भारत के प्राचीन मंदिरों में से एक तिरू वल्लम श्री परशुराम स्वामी मंदिर इस मंदिर को बार्वी और तेर्वी शताब्दी में बनाया गया और अब ये मंदिर आख्योलोजी सर्वे ओफ इंडिया के अंडर है इस मंदिर के अंदर जाने के लिए हमें सबसे पहले एक लकड़ी के बने कमरे से होकर गुजरना पड़ता है इसके बाद एक खुला हुआ एरिया आता है जिसमें भगवान शिव, भगवान विश्नु और भगवान ब्रह्मा के मंदिर हैं इन मंदिरों के आप दर्शन तो कर सकते हैं पर अपने कैमरे में कैप्चर नहीं कर सकते क्योंके कैमरा यूज़ करने की यहां पर सक्त मना ही है यहां के पिलर्स पर बार्वी शताबदी की बनी हुई कला कृत्यां भी देखी जा सकती है एक परानी कथा के अनुसार जब परशूराम ने अपनी माता की हद्या कर दी उसके बाद इस पाप से मुक्ती पाने के लिए वो यहां पर आए और आकर तपस्या की यहां के निवासियों का एक त्योहार है वाली उस दिन लोग इस मंदिर में आते हैं और आकर इस पवित्र जल में डूपकी लगाते हैं जिससे के उनके पूरवजों की आत्माओं को शान्ती मिलती है